तो हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त UKPSC STUDY POINT से गौरव और आ चुका हूँ आपके लिए, जो कि एक प्रैक्टिस सेट हल करके लेकर। तो दोस्तों बात करते हैं अपना जो कि आपका आबकारी प्रवर्तन सिपाही का पेपर होने वाला है, तो उसके लिए आपके लिए जो कि पुराना जो पेपर आया था आबकारी का 2021 में, तो उसका सोल्व करके और आपको थोड़ा बहुत मोटा मोटा आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार से जो कि आबकारी प्रवर्तन सिपाही का पेपर बन सकता है। तो देखिए वैसे तो पैटर्न काफ़ी बहुत चेंज हो चुका है, लेकिन फिर भी आप इस पेपर को देख के लगभग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस प्रकार से जो कि पेपर बन सकता है। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि तुरंत सोचकर निर्णय लेने वाले को कहा जाता है, तो इस क्या कहा जाता है दोस्तों? तो हमारा इसका राइट आंसर जो कि था, जो कि हमारा प्रत्योत्पत्ति, जो कि प्रत्यो प्रत्योत्पन्नति जो कि हमारा जिनको कहा जाता है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द है, तो इसमें से आपका स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा द्विज भी नहीं है, योगा योगवातर भी नहीं है, शिष्टाचार भी नहीं, बाकी जो कि तृष्णा जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से आकाश का पर्यायवाचक शब्द नहीं, तो हमारा राइट आंसर इसका हो जाएगा जो कि हमारा जो कि अभ्र भी है, व्योम भी है, अनंत है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा दीर्घ, जो कि आकाश का पर्यायवाचक शब्द नहीं। बाकी ये तीनों जो कि आकाश के पर्यायवाचक शब्द हैं, याद कीजिए, वैसे वैसे आपका रिवीजन होता रहेगा। अब देखिए चौथा क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से ध्यान पूर्वक है, ध्यान पूर्वक है, तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि क्रिया विशेषण अव्यय, जो कि हमारा राइट आंसर हो गया। बाकी निपात भी नहीं है, समुच्चय भी नहीं है, बाकी हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि क्रिया विशेषण अव्यय। बाकी पांचवा क्वेश्चन आया था कि कैंची शब्द है, तो हमारा कैंची शब्द हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर डी, जो कि कैंची हमारा जो कि तुर्की भाषा का शब्द होता है। आप देखिए दरुण शब्द का अर्थ है, तो देखिए छठवां क्वेश्चन आया था कि दरुण शब्द का अर्थ होता है, तो दरुण शब्द का अर्थ क्या हो जाए, तो दोस्तों हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि ऑप्शन नंबर ए दरुण का जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा भयंकर, जो कि दरुण का अर्थ होता है। तो आप देखिए क्वेश्चन नंबर सात पूछा गया था कि अन्वय शब्द का संधि विग्रह है, तो अन्वय संधि का संधि विग्रह क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन हमारा हमारा ए हो जाएगा अनु, अनु प्लस ए, जो कि हमारा अन्वय होता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि अन्वय का शब्द का संधि विग्रह होगा। आप देखिए आठवां क्वेश्चन पूछा गया था कि भाषा के वे लघुत्तम सार्थक खंड जो शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं। भाषा के वे लघुत्तम सार्थक खंड जो भाषा अंत में जुड़कर कहलाते हैं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि प्रत्यय जो कि सार्थक खंड जो अंत में जुड़ते हैं, जो कि प्रत्यय कहा जाता है इनको। आप देखिए, अब देखिए दोस्तों इधर से चलते हैं अब, जो कि आप देखिए हमारा नौवां क्वेश्चन पूछा गया था कि विविध विविध प्रसारण सेवा की शुरुआत, विविध भारतीय प्रसारण सेवा की शुरुआत हुई थी। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सत्तावन से हमारा जो कि विविध भारतीय प्रसारण सेवा से प्रारंभ हुई थी। अब देखिए दसवां क्वेश्चन पूछा गया था कि कवयित्री महादेवी वर्मा जी का जन्म कहाँ हुआ था। जो हमारी महादेवी वर्मा जी हैं उनका जन्म कब या कब हुआ था। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि सन 1907 में जो कि इनका जन्म हुआ था। अब देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से आलोक शब्द का विलोप है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी आलोक का जो कि अंधकार होता है, आलोक उजाले को होता है तो अंधकार इसका विलोम शब्द हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो कि सी। आप देखिए बारहवां क्वेश्चन पूछा गया था कि उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बारहवां क्वेश्चन का जो कि ऑप्शन नंबर ए रहस्य की बात जाना, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों हमारा तेरहवां क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हमारी इसमें कौन सी नहीं है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा किताब, जो कि ये व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। बाकी रामायण भी है, दिल्ली भी हो, यमुना भी, क्योंकि ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। बाकी किताब जो कि बहुत सारी होती है, इसलिए व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। आप देखिए चौदह क्वेश्चन आया था कि अनुशासन शब्द है, अनुशासन जो कि शब्द है हमारा, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि अनुशासन जो कि यौगिक शब्द होता है, जो योग से बना होता है, दो योग अनु प्लस शासन जो कि दो योगों से बना होता है उसे यौगिक शब्द कहते हैं। अब देखिए पंद्रह क्वेश्चन पूछा गया था कि दाजू रच दाजू रचना है, तो दाजू रचना किसकी है, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा दाजू जो की रचना है, जो कि शेखर जोशी जी की दाजू जो कि दाजू कहानी जो कि इनकी रचना है। आप देखिए दोस्तों सोलह क्वेश्चन आया था कि वह मनुष्य नहीं देवता है, इस वाक्य में वह है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर बी, जो कि निश्चयवाचक, निश्चयवाचक सर्वनाम हमारा इसमें हो जाएगा, क्योंकि निश्चय है कि वह वह मनुष्य नहीं तो देवता है, निज भी नहीं होगा, संबंध भी नहीं होगा, बाकी पुरुषवाचक भी नहीं होगा, निश्चयवाचक हो, हो जाएगी वह देवता नहीं जो किसी चीज के निश्चय करते हैं। आप देखिए सत्रहवां क्वेश्चन आया था दोस्तों की, आप देखिए दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन देखिए कि चमाचम शब्द है, चमाचम किस प्रकार का शब्द है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई चमाचम जो कि हमारा देशज शब्द है। अब देखिए दोस्तों अठारहवां क्वेश्चन पूछा गया था मोहन मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते हुए भी पढ़ने में तेज है। अब देखिए मोहन एक अच्छे खिलाड़ी होते भी पढ़ने में तेज है, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी, जो कि सरल वाक्य। मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते भी पढ़ने में तेज है, एक सरल वाक्य है। तो दोस्तों मिश्रित तो कोई भी नहीं है इसमें। आप देखिए बीसवां उन्नीसवां क्वेश्चन है कि हिंदी को भारतीय राजभाषा होने का गौरव प्राप्त हुआ है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि 1950 ईस्वी में जो कि हिंदी को जो कि हमारी राष्ट्रभाषा का जो कि दर्जा दिया गया था, गौरव प्राप्त हुआ था। अब देखिए मोहन ने केला और संतरा खाए, केला और संतरा खाए, तो यह वाक्य है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उसका, जो कि बीसवां क्वेश्चन को हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी विधिवाचक, जो कि मोहन ने जो कि हमारा केला और संतरा खाए तो कौन सा कारक हो जाएगा, तो ना निषेध है, ना प्रश्न है, ना आदेश है इसमें, इसमें ये विधि विधिवाचक जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे हमारे हिंदी के बीस क्वेश्चन। आप चलते हैं अब जो कि हमारे Uttarakhand की ओर। अब देखिए दोस्तों Uttarakhand का पहला क्वेश्चन था कि Uttarakhand राज्य में किस वर्ष पर्यटन वर्ष घोषित किया गया था, तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी, जो कि 2015 में जो कि Uttarakhand राज्य को किस वर्ष पर्यटन वर्ष घोषित किया गया, तो 2015 में Uttarakhand को पर्यटन वर्ष घोषित किया गया था। अब देखिए बाईसवां क्वेश्चन है कि निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से Uttarakhand का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बात की जाए तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि केदारनाथ पशु विहार, जो कि हमारा क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़ा ओवर है। बाकी हमारा ये देर है कार्बेट भी नहीं है, राजजी भी नहीं है और पद्मनंदा भी। बाकी जो कि केदारनाथ पशु विहार क्षेत्रफल की दृष्टि से Uttarakhand का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। तो कि हमारा चलते हैं अपने तीसरा क्वेश्चन की तेईसवें क्वेश्चन की ओर। तो Uttarakhand विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है, तो एक सदस्य Uttarakhand में नामित किया जाता है, तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि इंग्लो इंडियन समुदाय, जो कि परीक्षा में पढ़ा होगा आपने, उसके द्वारा किया जाता है। आप देखिए दोस्तों चौबीसवां क्वेश्चन आ रखा था कि पानीपत का प्रथम युद्ध जो कि लड़ा गया, प्रथम युद्ध किस किसके बीच के लड़ा गया, तो हमारा जो कि राइट आंसर हो जाएगा जो कि बाबर, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच जो कि पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। अब देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन भारत कब आया, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि 1928 में जो कि साइमन कमीशन आए, इसके साथ पैथिक लॉरेंस जो जो, जो आए थे इसे। अब देखिए Uttarakhand में स्थित केमट शिखर की ऊंचाई कितनी, तो केमट पर्वत की ऊंचाई कितनी है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सात हजार सात सौ छप्पन मीटर, जो कि केमट पर्वत की ऊंचाई जो कि आप याद रखिए सात हजार सात सौ छप्पन मीटर। अब देखिए दोस्तों चलते हैं अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन की ओर। तो हमारा सत्ताईसवां क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से Uttarakhand के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो इसका हमारा राइट आंसर 27 क्वेश्चन का हो गया उत्तरकाशी में, जो कि हमारा Uttarakhand में सर्वाधिक वन क्षेत्र है। अब देखिए दोस्तों, Uttarakhand में आबकारी व्यवस्था किसने जो कि आरंभ की थी? तो हमारा जो Uttarakhand में आबकारी व्यवस्था किसने आरंभ की थी? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A, George William Traill ने, जो कि यूके में आबकारी आबकारी व्यवस्था शुरू की थी। तो हमारा चलते हैं दोस्तों अपने उनतीसवें क्वेश्चन की ओर। तो हमारा उनतीसवां क्वेश्चन है कि Uttarakhand में नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर बी, जो कि ऋषिकुल मैदान से जो कि हमारा Uttarakhand नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया था। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन है कि Uttarakhand राज्य में बेलमती चौहान व हंसा धनाई जानी जाती है। तो ये धान जानी जाती है तो ये किसके लिए जानी जाती है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी Uttarakhand राज्य के आंदोलन के शहीद के रूप में बेलमती चौहान और हंसा धनोई जी जानी जाती है। अब देखिए इकतीसवां क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता की दर थी। तो भारत में पुरुष साक्षरता की दर कितनी थी? थर्टी वन क्वेश्चन का। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एटी बयासी पॉइंट चौदह परसेंट, जो कि भारत में जो कि पुरुष की साक्षरता दर थी। अब देखिए बत्तीसवां क्वेश्चन है कि टिहरी बाँध की ऊंचाई कितनी है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि दो सौ साठ, दो सौ साठ पॉइंट फाइव मीटर, जो कि टिहरी डैम की ऊंचाई। तो दोस्तों वैसे वैसे आप नोट भी कर सकते हो इसको। अब देखिए तैंतीसवां क्वेश्चन पूछा गया था कि गोरखाओं ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि जो गढ़वाल पे जब आए थे तो सत्रह सौ इक्यानवे में ये आए थे गढ़वाल में। अब देखिए गुरु गोविंद सिंह ने के सिंह द्वारा जो कि खालसा पंथ की स्थापना हुई थी। तो गुरु गोविंद सिंह जब Uttarakhand आए थे उनके द्वारा जो कि कब जो कि खालसा पंथ की स्थापना हुई थी तो सन सोलह सौ निन्यानवे में जो कि गुरु गोविंद सिंह द्वारा जो कि खालसा पंथ की स्थापना हुई थी। अब देखिए दोस्तों पैंतीसवां क्वेश्चन है तो छपने रखा है लेकिन पुराना पेपर था मेरे पास। राजीजी नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? तो हमारा थर्टी फाइव आंसर हो जाएगा जो कि सन एट उन्नीस सौ तिरासी में, जो कि उन्नीस सौ तिरासी में राजीजी पार्क की स्थापना हुई थी। अब देखिए भारत में पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है, तो पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है भारत में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा महेंद्रगिरी, जो कि पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है भारत में। अब देखिए सन 1990 ईस्वी के लिए कैलेंडर वही है जो, सन 1990 के लिए कैलेंडर वही है जो, अब इसमें तो रीजनिंग का क्वेश्चन बना था तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी के लिए होगा। अब देखिए स्कंद पुराण में नंदन कंदन, स्कंद पुराण में नंदन कंदन किस बुग्याल का नाम है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि फूलों की घाटी चमोली, जो कि इसे नंदन कंदन भी कहा जाता था। अब देखिए संविधान संशोधन के प्रावधान का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया जाता है? जो कि संविधान में संशोधन होता सकता है तो इसका वर्णन किसमें किया जाता है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, जो कि आर्टिकल आर्टिकल 368 में जो कि संविधान में संशोधन करने का वर्णन है। अब देखिए जो कि हमारा रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो देखिए नीचे के ग्रेड में जो कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या होगा, तो हमारा इसका राइट आंसर जो बन रहा था जो कि चालीसों क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी, जो कि एच एस हमारा इसमें होगा। इसमें आपको ए से जेड तक, डी से डब्ल्यू तक और इसमें आपको ए बी सी डी लिखनी होती है और फिर आपको कितना डिफरेंस आ रहा है उस हिसाब से आपको यहाँ पे उत्तर लिखना होता है। आप देखिए दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है, फोर्टी वन क्वेश्चन आ रखा है कि दूनागिरी दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है, तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि चमोली में भी है एक दूनागिरी और अल्मोड़ा में भी। अब ऑप्शन में चमोली है तो चमोली जिले में जो कि हमारा दूनागिरी ग्लेशियर है। आप देखिए राष्ट्रीय कृषि व ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना, राष्ट्रीय कृषि बैंक ग्रामीण नाबार्ड की स्थापना कब हुई? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए, जो कि 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में। याद रखिए ट्वेल्थ जुलाई ट्वेल्थ जुलाई 1982 को हमारी नाबार्ड की स्थापना हुई थी। अब देखिए तैतालीसवां क्वेश्चन था कि Uttarakhand में मंत्रिपरिषद में, जो कि मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? तो 43 का हमारा राइट आंसर है जो कि 12 मंत्री जो कि हो सकते हैं। अब देखिए एक आकृति जो निम्न श्रृंखला को जारी है वह है, तो इसमें भी हमारा वो ऐसे ही इस, इस पोजीशन में हमारा कैसे बना था, तो देखिए इसका जो कि हमारा राइट आंसर जो कि बन रहा था, जो कि हमारा राइट आंसर इसका होगा जो कि ऑप्शन नंबर हमारा फोर्टी फोर्टी फोर का हमारा ऑप्शन जो कि बना था, जो कि ऑप्शन नंबर सी जो कि हमारे बन रहा था, इसको इसने इसने ऐसे बना था। तो देखिए इसने टी आर ओ जो कि हमारी आकृति इसने टी और आर और इसका ओ बना, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम उद्गम होता है, पूर्वी रामगंगा नदी है उसका उसका स्थान है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि 45 का हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर डी, जो कि नामी ग्लेशियर से हमारी पूर्वी गंगा का उद्गम होता है। तो देखिए एशियन जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 के विजेता रहे, एशियन गेम 2018 के विजेता रहे, तो हमारा 46 का राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए है, जो कि लक्ष्य सेन जो कि हमारा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 के विजेता रहे। अब देखिए 47 क्वेश्चन है कि अब देखिए 47 क्वेश्चन देखिए कि हड़प्पा सभ्यता में पुरातत्व पुरातत्वविदों के को किस किस स्थान पर जूते हुए, जोते हुए खेत का साक्ष्य मिला? जोते हुए, जो कि जोते हुए खेत का साक्ष्य मिला तो पुरातत्व में कहाँ मिला? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी सेवन का, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी सेवन क्वेश्चन का, जो कि ऑप्शन नंबर सी, जो कि कालीबंगन से हमारा, जो कि जोते हुए खेतों का जो कि साक्ष्य मिले। अब देखिए फोर्टी एट क्वेश्चन है कि Uttarakhand में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि 1915 से हमारी जो कि होम रूल लीग की स्थापना हुई। अब देखिए 49 क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जो कि 49 क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, Uttarakhand का प्रथम उल्लेख किस किस धार्मिक ग्रंथ से मिलता है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि ऋग्वेद से हमारा Uttarakhand का प्रथम धार्मिक उल्लेख मिलता है। अब देखिए फिफ्टी क्वेश्चन देखिए, तो फिफ्टी क्वेश्चन है हमारा, जो कि बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण किस कत्यूरी शासक ने भूमि दान दी थी? जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि फिफ्टी क्वेश्चन का ललित सूर्य देव ने, जो कि कत्यूरी शासक ने भूमि दान दी थी। अब देखिए <clears throat> झिलमिल ताल Uttarakhand के किस जिले में स्थित है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा चंपावत में, जो कि झिलमिल ताल स्थित है। आप देखिए फिफ्टी टू क्वेश्चन है कि प्रथम दो तर्कों के आधार पर तीसरे वर्ग के अंदर जो कि संख्या क्या होगी? तो हमारा इसका जो कि हमारा राइट आंसर इसका जो कि बना था फिफ्टी टू का, जो कि ऑप्शन नंबर सी, जो कि चार सौ चौरासी, जो कि हमारा राइट आंसर इसका बन रहा था। अब देखिए एक पुरुष का परिचय कराते हुए, तो एक पुरुष का परिचय कराते हुए, एक पुरुष है यहाँ पे, उसका जो कि परिचय कराते हुए महिला ने कहा इसकी माता जो कि इसकी माता है मेरे पिता की इकलौती पुत्री। तो हमारा जिसका राइट आंसर, तो पुरुष महिला से किस प्रकार से संबंधित है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि पुत्री बन रहा था इसका, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा जो कि फिफ्टी थ्री का ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए निम्नलिखित मेमोरी में से किसका उपयोग डाटा को डाटा को स्थायी रूप से संग्रहित करने के लिए किया जाता है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी फोर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, जो कि सेकेंडरी मेमोरी का। आप देखिए दोस्तों निम्नलिखित में से नंदा देवी मंदिर के निकट निकट स्थित ताल है। तो नंदा देवी के निकट जो कि स्थित ताल है, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा बेनीताल, जो कि नंदा देवी के मंदिर के निकट जो कि स्थित ताल है। आप देखिए दोस्तों पडचुरी की प्रथम महिला महानिदेशक है, पडचुरी है जो कि उसकी प्रथम महिला महानिदेशक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सुंदरी नंदा, जो कि करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया था।
अब देखिए सिमलीपाल जीव मंडल निश्चय किस राज्य में स्थित है? तो हमारा सिमलीपाल हमारा राइट आंसर हो जाएगा 57 का उड़ीसा में जो कि सिमलीपाल स्थित है। आप देखिए नीचे के प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर जो कि क्या संख्या होगी, तो हमारा जो कि इसका राइट आंसर जो कि 58 का बन रहा था, जो कि हमारा जो कि ऑप्शन नंबर डी जो कि 134 जो कि हमारा यहाँ पे राइट आंसर जो कि इसका बन रहा था। अब देखिए अब देखिए निम्नलिखित में से प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी, तो प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी पूछा है इसने, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि गोदावरी, जो कि प्रायद्वीप प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी है। अब देखिए साठ कौन सी मेमोरी सबसे तेज मानी जाती है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि केस मेमोरी, जो कि सबसे तेज जो कि कौन सी मेमोरी मानी जाती है, तो हमारा राइट आंसर है option number B cache memory. अब देखिए इकसठवां क्वेश्चन है कि मेघदूत का कुमाऊनी पदों में अनुवाद किया, जो मेघदूत थे उसके कुमाऊनी पदों में किसने अनुवाद किया गया, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि लीलाधर जोशी ने जो कि मेघदूत के कुमाऊनी पदों का अनुवाद किया। अब देखिए दोस्तों जो कि हमारा बासठवां क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से किस खाड़ी देश ने होप मिशन को 2021 में मंगल ग्रह तक भेजने की जो कि घोषणा की थी, हमारा तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त संयुक्त अरब अमीरात ने जो कि होप मिशन को मंगल ग्रह पर भेजने की जो कि स्थापना की थी। अब देखिए निम्नलिखित विकल्पों में से गांधी जी के सामाजिक विचार से संबंधित है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, अप्रत्यक्षता भी है, सांप्रदायिक एकता भी है, महिलाओं की दशा भी सुधार है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अब देखिए देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई, तो हमारा राइट आंसर जो कि इसका है जो कि 64 क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो कि 2011 में जो कि देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई। अब देखिए निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि सीमेंट। अब देखिए पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र की स्थापना की थी, हमारा राइट आंसर होगा जो कि उदयन ने जो कि पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। अब देखिए यदि रेड को छः सौ छः हज़ार सात बीस कोड दिया है तो ग्रीन को कोडित कीजिए, तो हमारा राइट आंसर जो कि सिक्सटी सिक्स का बना था, तो ऑप्शन नंबर जो कि हमारा बी जो कि सोलह सेवन सेवन टू नाइन जो कि ग्रीन को कोडित करता है। अब देखिए वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार Uttarakhand में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो कि देहरादून जो कि सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला है।
अब देखिए दोस्तों, जो कि हमारा उनसत्तरवां क्वेश्चन था कि कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग किया जाता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि option number A, number A सुरक्षा के लिए जो कि कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग किया जाता है। अब देखिए बद्रीनाथ मंदिर को विभाजित किया है, तो बद्रीनाथ को विभाजित किया गया, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा तीन भागों में जो कि बद्रीनाथ मंदिर को विभाजित किया गया है। तो अब देखिए इकहत्तरवां क्वेश्चन है दोस्तों कि काठ गोदाम किस नदी के तट पर बसा है? तो काठ गोदाम जो कि हमारा बसा है सेवेंटी वन का, जो कि हमारी गोल नदी के तट पर जो कि हमारा काठ गोदाम बसा है। अब देखिए Uttarakhand में राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सत्ताईस मार्च 2016 को जो कि Uttarakhand में राष्ट्रपति शासन लगा था, लागू हुआ था। अब देखिए काचू कांचीपुरम किस राजवंश की राजधानी थी? कांचीपुरम किस राजवंश की राजधानी थी? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा चालुक्य वंश की राजधानी जो कि हमारी कांचीपुरम थी। अब देखिए अब देखिए निम्नलिखित में से सम्मिलित नहीं है, तो हमारा सम्मिलित नहीं है तो सेवेंटी फोर क्वेश्चन का है नहीं है, क्योंकि मसूरी कांड जो कि हमारा नहीं है। बाकी खटीमा कांड भी एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, रामपुर तिराहा कांड दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे, बाकी हमारा ये नहीं है। बाकी हमारा पिचहत्तरवां क्वेश्चन है कि मानसरोवर यात्रा Uttarakhand के किस स्थान से चीन में प्रवेश करती? तो मानसरोवर यात्रा जो Uttarakhand में कहाँ से करती है? तो लिपुलेख दर्रे से जो हमारी मानसरोवर यात्रा Uttarakhand के चीन में जो कि प्रवेश करती है। अब देखिए निम्नलिखित निम्न में से किस देश ने हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ट्रेन सितंबर 2018 में लॉन्च की गई? तो, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो कि जर्मनी ने। अब देखिए सुनामी शब्द किस भाषा से संबंधित है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो सुनामी है जो कि हमारी सेवेंटी सेवन जो कि जापानी भाषा से सुनामी शब्द जो कि संबंधित है। अब देखिए भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो कि चौबीस दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, चौबीस दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। अब देखिए दोस्तों जो कि अब देखिए निम्नलिखित में से सत्ताईस अप्रैल 2017 ईस्वी को 2017 ईस्वी को Uttarakhand के किस शहर को महानगर घोषित नहीं किया गया? जो कि इस स्थिति को महानगर नहीं घोषित किया, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो कि हल्द्वानी को महानगर घोषित नहीं किया गया, बाकी ऋषिकेश को भी किया गया, हरिद्वार को किया गया, देहरादून को भी किया गया। अब देखिए Uttarakhand भारतीय गणतंत्र का राज्य है, तो हमारा राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो कि सत्ताईसवां राज्य है, जो कि हर किसी को आता है, तो परीक्षा वाणी में मिल जाता है। अब देखिए Uttarakhand के छठवें राज्यपाल थे, तो देखिए छठवां राज्यपाल पूछा गया था, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर कृष्णपाद कांत जो कि पाल, जो कि Uttarakhand के छठवें राज्यपाल थे।
अब देखिए कुमाऊं का सबसे प्राचीन व्यापारिक मेला है, तो व्यापारिक मेला कौन सा है कुमाऊं का, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि बागेश्वर का मेला, जो कि व्यापारिक मेला जिसको कहा जाता है, इसमें व्यापार व्यापार होता है। अब देखिए भारत में कर्क रेखा नहीं गुजरती, तो कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती भारत में, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा से नहीं गुजरती है। बाकी गुजरती है तो राजस्थान से भी, त्रिपुरा से भी और झारखंड से भी ये गुजरती है। नहीं गुजरती है तो हमारी उड़ीसा से नहीं गुजरती है। अब देखिए गंगनानी तप्त कुंड कहाँ स्थित है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो गंगनानी है, जो कि हमारा उत्तरकाशी जिले में जो कि गंगनानी तप्त कुंड स्थित है। अब देखिए थांगला डंगरीला नेलांग लमथन लमलंग क्या है, तो थांगला नगरी नेलांग तो क्या है, तो ये क्या है Uttarakhand में, ये जो कि हमारे दर्रे हैं Uttarakhand में। अब देखिए भारत में निम्न में से कौन सा यह निर्णय करता है कि विधायक धन विधायक है या नहीं, भारत में कौन निर्णय करता है कि विधायक धन विधायक है नहीं, तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा एटी, एटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा जो कि हमारा जो कि डी, जो कि लोकसभा अध्यक्ष जो कि निर्णय लेता है। अब देखिए अंग्रेजों ने किस सन में गोरखा शासकों को Uttarakhand में परास्त किया, तो 87 का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि 1815 में जो कि संधि हुई थी, संगोली की संधि, उसमें गोरखाओं को उन्होंने अंग्रेजों ने परास्त किया था। अब देखिए कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भागीरथी नदी पर जो कि कोटेश्वर बांध का निर्माण किया जा रहा है। अब देखिए अनंतपाल का धर्मशील, जो कि अनंतपाल का धर्मशील अभिलेख किस वंश का इतिहास बताते हैं, तो अनंतपाल जो कि किस वंश का बताते हैं, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा पंवार वंश का जो कि इतिहास बताता है। अब देखिए मौलिक कर्तव्यों का वर्णन भारतीय संविधान के, जो कि मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया मौलिक कर्तव्य, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि अनुच्छेद इक्यावन में, आर्टिकल इक्यावन में जो कि मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं। अब देखिए विश्व के किस देश को लोकतंत्र का घर कहा जाता है, विश्व को किस देश को, को लोकतंत्र का घर कहा जाता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड को जो कि लोकतंत्र का घर कहा जाता है। अब देखिए 92 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उल्लेख भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं, तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किसका उल्लेख नहीं है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 92 क्वेश्चन का जो कि ऑप्शन नंबर सी, जो कि धार्मिक न्याय, बाकी आर्थिक न्याय भी है, राजनीतिक न्याय भी, सामाजिक भी है, आर्थिक भी है, बाकी धार्मिक न्याय, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि नहीं है, बाकी है तो ये भी है। ऑप्शन में जो कि सही हमारा सी है, लेकिन प्रस्तावना में कौन है, सामाजिक भी है, आर्थिक भी और राजनीतिक भी है, बाकी ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि धार्मिक न्याय नहीं है। अब देखिए काशीनाथ ने काशीनगर की स्थापना की थी। काशीनाथ जो कि थे तो उसने काशीनगर की स्थापना की थी। तो 93 का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सन सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में। अब देखिए दोस्तों, हमारा जो कि चौरानवे क्वेश्चन है कि 25 जनवरी दो हज़ार चौदह चार ईस्वी में 15 मई 2004 ईस्वी में दोनों शामिल है। तो देखिए कुल कितने दिन होंगे? तो कुल कितने दिन होंगे? 25 जनवरी 2004 ईस्वी में 16 मई 2000 दोनों दिन शामिल, तो कुल कितने दिन होंगे? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि 112 दिन होंगे। अब देखिए Uttarakhand राज्य में अटल आदर्श, अब देखिए अटल आदर्श योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई Uttarakhand में? तो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सन 2011 में, जो कि सन 2011 में अटल आदर्श योजना जो कि Uttarakhand में प्रारंभ की गई। अब देखिए निम्न कार्यों में से केंद्रीय बैंक कौन सा कार्य नहीं करता? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि लोगों से जमा प्राप्त करना, जो कि कार्य नहीं करता है। बाकी कौन कौन से कार्य करता है केंद्रीय बैंक? तो नोट निर्गमन करता है, सरकार का बैंकर भी है, अंतिम ऋणदाता भी है। बाकी लोग ऑप्शन नंबर बी जो कि राइट आंसर है, जो कि लोगों से जमा प्राप्त नहीं करता है। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित मानव विकास सूचकांक सम्मिलित करता है। तो मानव विकास सूचकांक सम्मिलित करता है तो ऑप्शन नंबर बी प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो कि सम्मिलित करता है। बाकी सकल जीडीपी नहीं करता, प्रति व्यक्ति आय नहीं करता, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो कि करता है। अब देखिए 98 क्वेश्चन है, Uttarakhand में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना कब प्रारंभ हुई? तो Uttarakhand में राज्य शैक्षिक योजना कब प्रारंभ हुई? तो हमारा 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि सन 2009 से Uttarakhand में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना शुरू हुई की। अब देखिए 99 का हमारा बीजीए का पूर्ण रूप है, तो बीजीए का पूर्ण रूप है तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A videographics videographics array, videography जो कि बीजीए का बीजीए का पूर्ण स्वरूप है। अब देखिए भारत में मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत कहाँ हुई? तो भारत में मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 सितंबर 2014 को, जो कि भारत में मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। तो दोस्तों आई होप आपको अच्छी लगा होगा आबकारी प्रवर्तन सिपाही का पेपर। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अगर नहीं हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय देवभूमि Uttarakhand, जय भारत।